हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज, वेलकम Amroha में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि digipay का जो न्यू वर्जन है अभी अपडेट हुआ है, उस अपडेट में हम सबसे पहले तो हम कैश डिपॉजिट उसमें कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे मैं बात करूंगा cogent R D three M की जो cogent device है उसे हम digipay पे कैसे यूज़ करेंगे। हम उसका आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। लगभग सभी के पास वो डिवाइस पड़ी हुई है, कुछ लोग उसका यूज़ कर रहे हैं। तो अब उस digipay में नया अपडेट आने से हम उसकी उस डिवाइस को अपने digipay पे वर्क कर सकते हैं। तो हालांकि मेरे चैनल पर उसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन वीडियो पड़ी है, आप वहां जाकर देख देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं कि इसमें कौन सा ड्राइवर आप ड्राइवर आप इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले आप लिखिए cogent rd service। जैसे आप क्लिक करेंगे, इसे लिखने के बाद आपके सामने प्रेसेंस का ये ऑप्शन खुल जाएगा, होम पेज आ जाएगा। इस पर नहीं जाना है आपको, सेकंड पेज सेकंड पेज पर जाना है। जैसे आप सेकंड पेज पर आएंगे तो आपके सामने दिख रहा है three M cogent C S D दो सौ। हम अब इसका ड्राइवर जो है इंस्टॉल करेंगे, यहाँ से डाउनलोड करेंगे। देखिए यहाँ पर एक क्लिक में ये ड्राइवर डाउनलोड हो जाएगा। ये ग्यारह एम बी का ड्राइवर है, आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और इसे इंस्टॉल इंस्टॉल करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि मेरे पास पहले से इंस्टॉल है इसलिए मैं इसे करूँगा नहीं। आप जाइए यहाँ से और यहाँ पर जाने के बाद इसे एक्सट्रैक्ट हेयर कर सकते हैं आप यहाँ से विनरार पे जाके, और उसके बाद आप इसे run to as a administrator कर सकते हैं। इसमें एक ही फाइल है, सेटअप फाइल को आप इसे जाके पी बी आर डी को extract run to and as a administrator कर, कर सकते हैं। तो चलिए हम आप चलते हैं। आ, मैं अपनी डिवाइस, मेरे में डिवाइस ये पहले से इंस्टॉल है और इस डिवाइस को आप digipay में भी यूज़ कर सकते हैं और, और आप e श्रम पर भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसे spice money पर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास spice money है तो आप spice money पर भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने डिवाइस को लगा दिया है। डिवाइस को लगाने के बाद देखिए यहाँ पर मैसेज शो होते हैं, आप यहाँ क्लिक करेंगे तो ये देखिए डिवाइस आ गया, presence management client please wait connected device. यह पर यहाँ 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 शो करेगा। ये शो होने के बाद अभी देखिए डिवाइस रेडी नहीं हुआ है। अब देखिए, आप ये देखिए मैनेजमेंट क्लाइंट अपडेट सक्सेसफुल और डिवाइस पी बी सी एस डी दो सौ और डिवाइस रेडी टू यूज़। देखिए मेरी डिवाइस रेडी हो चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, मैं digipay को लॉगिन कर लेता हूँ। मैंने न्यू digipay इंस्टॉल कर लिया है, आप इसे आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि digipay डाउनलोड कहाँ से करना है। digipay का एक ही एक ही पेज है, आप यहाँ पर इसमें लिखिए सर्च बार में DIGIPay और digipay dot cloud dot in पर आप पहुंच जाएंगे। ये देखिए, अभी मैंने डाउनलोड किया था, आसानी से हो गया है। इसका सर्वर यहाँ पर आप DIGIPay डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड DIGIPay पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन शो करेंगे, साइट वन और साइट टू और एंड्रॉयड वर्जन। ये आपको जो है ना साइट टू पर डाउनलोड करना है। जो सिस्टम में अगर आप कंप्यूटर लैपटॉप में आप चलाना चाहते हैं तो आप साइट टू पर इसे जाके डाउनलोड करें और नीचे वाला वर्जन जो है ये उसके लिए है, एप्लीकेशन है मोबाइल के लिए, टैबलेट के लिए, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए मैंने साइट टू पर क्लिक किया और ये डा-, डाउनलोड होना शुरू हो गया। हालांकि मैं इसे काफ़ी बार डाउनलोड कर चुका हूँ, इसे मैं डाउनलोड नहीं करूँगा, मैं कैंसिल कर देता हूँ। चलिए मैं DIGIPay को लॉगिन कर लेता हूँ। यह मेरी सी एस सी I D है और इस पर क्लिक करेंगे टर्म एंड कंडीशन पर और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा। हालांकि मैंने अपने नंबर को ऑफ कर लिया है नोटिफिकेशन की वजह से। अभी प्रोसीड हो रहा है। मैं आपको बता दूं कि मैंने इसकी rd service को, हाँ देखिए प्रोसीड हो गया और DIGIPay को, अ, ओ टी पी जनरेट कर लेते हैं और इधर मैं अपने मोबाइल नंबर को ऑन कर लेता हूँ। नोटिफिकेशन की वजह से रिकॉर्डिंग में डिस्टर्ब ना हो, उसकी वजह से मैंने फ्लाइट मोड लगा दिया था। मेरे पास ओ टी पी आ चुका है। ओ टी पी आने के बाद अब मैं ऑथेंटिकेट पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप ऑथेंटिकेट पर क्लिक करेंगे डिवाइस रेडी हो जाएगी। शायद मैंने इसकी सर्विस को स्टॉप करके रखा है, इसकी वजह से डिवाइस में भी लाइट नहीं आई है, कैप्चर के लिए रेडी नहीं हुई है, क्योंकि मैं अभी, हाँ देखिए ये rd service रेडी है और डिवाइस रेडी है फिंगर के लिए, कैप्चर का ऑप्शन आ गया। जैसे ही मैं फिंगर मैंने इस पर अपना कैप्चर किया तो देखिए आप, आपके सामने DIGIPay मेरा प्रोसेस में है और लॉगिन हो रहा है। देखिए आपके सामने दिखा दूं कि मेरा DIGIPay लॉगिन हो चुका है और अपने DIGIPay मैंने आज दो ही ट्रांजैक्शन किया है। और ये आपको मैं नीचे बता दूं कि ये ऑप्शन अभी तक नहीं था, ये, अ, नए अपडेट में ये ऑप्शन आ, आ, आने लगा है। आपको ये बताएगा कि कौन सी डिवाइस कनेक्टेड है या नहीं। देखिए मेरी आयरिस इसमें कनेक्टेड नहीं है तो नॉट रेडी दिखा रहा है और मेरी पर्सन्स की, अ, CSD 200 cogent की जो डिवाइस है वो कनेक्टेड है तो उसे रेडी दिखा रहा है। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। हाँ, मैं आपको एक बार और बता दूँ, सॉरी मैं माफ़ी चाहता हूँ कि आप इसे e श्रम पर कैसे यूज़ करेंगे, इसी डिवाइस को e श्रम पर कैसे यूज़ करेंगे। सी एस सी लॉगिन कर लें।
सी एस सी लॉगिन हो गया और मैं यहाँ एक नंबर से लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप कैप्चा एंटर कर दें, फिर एक नंबर पर ओटीपी जनरेट होगा आपके। ये देखिए मेरे पास ओटीपी आ चुका है। फिर आपको आधार नंबर एंटर कर देना है। जैसे ही आप अपना आधार नंबर इसमें एंटर करेंगे, आधार नंबर एंटर एंटर करने के बाद आपको कैप्चर बायोमेट्रिक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कैप्चर बायोमेट्रिक पर क्लिक करेंगे, नहीं ये आ, मैं बता दूं कि माइनर है जिसका आधार नंबर मैंने डाला है, इसकी वजह से लॉगिन नहीं हो रहा है। जैसे आप कैप्चर पर क्लिक करेंगे, ये प्लीज़ वेट लिखा हुआ आ रहा है और आपकी डिवाइस रेडी। सॉरी मैं बता दूं कि ये देखिए आपके सामने डिवाइस फिंगर कैप्चर के लिए आ गई है और आप बड़ी ही आसानी से इस डिवाइस को ई श्रम पर भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं आपको बता दूं कि ये मेरा आधार नंबर था, मैंने इसी से लॉगिन कर लिया था, शायद उसकी वजह से वैलिडे वैलिडेशन लिखा हुआ आ गया था। तो आप बड़ी ही आसानी से ई श्रम और DIGIPay DIGIPay पर और spice money पर भी आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको spice money लॉगिन करके भी दिखा देता हूँ। फिनो पर यह डिवाइस अभी शो नहीं करती है, तो मैं मुझे इसके लिए नंबर लॉगिन पर करना पड़ेगा क्योंकि spice money का मेरे मोबाइल पर ओटीपी जाएगा। मैं अपने नंबर को फिर से ऑन करता हूँ। मेरे पास ओटीपी आ चुका है। ये देखिए मैंने ओटीपी को वैलिड कर दिया है और spice money का होम पेज मेरी स्क्रीन पर आ, आ चुका है। मैं spice money को बहुत फ़िलहाल को अभी कम यूज़ करता हूँ क्योंकि मैं एच डी एफ सी से लेन देन अधिक करता हूँ। मैं एच डी एफ सी का बी सी हूँ, इसलिए एच डी एफ सी से ज़्यादा लेन देन करता हूँ। मैं आपको इसे बैलेंस इंक्वायरी करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर आप प्रेसेंस की बायोमेट्रिक डिवाइस सिलेक्ट कर लें और यहाँ पर आप कोई भी नंबर एंटर कर दें। फिर यहाँ पर आपको आधार नंबर एंटर करना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद आप किसी भी बैंक को सिलेक्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने कैप्चर पे जैसे ही क्लिक किया, ये देखिए यह डिवाइस इस पर भी वर्क कर रही है। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आप इसी तरह अपनी इस डिवाइस को लगभग दो तीन पोर्टलों पर यूज़ कर सकते हैं। आप इससे spice money पर यूज़ कर सकते हैं, आप DIGIPAY भी यूज़ कर, कर सकते हैं और आप ई श्रम कार्ड भी इससे बना सकते हैं। तो इसी तरह बने रहिए मेरे चैनल पर। आप सभी का धन्यवाद।